शादी पार्टी में जाने से पहले एक बार इसे लगा लें। अगर आप भी पाना चाहते हैं मेरे जैसे इस तरह ग्लास स्किन, तो आज का ये खास रेमेडी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहेगा। रेमेडी इतना पावरफुल है, पहली दफ़ा में ही आपको 100% रिजल्ट मिलेगा और महंगी सी महंगी फेशियल भी इसके सामने फीकी पड़ जाएगी। एक बार ट्राई करना तो बनता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो इस रेमेडी के लिए हमें चाहिए फेयर एंड लवली, जो कि आपकी त्वचा में इंस्टेंट बहुत ही बढ़िया सा ग्लो लाएगा। और सबसे अच्छी बात है, इस रेमेडी में फेयर एंड लवली का यूज़ हम जिस तरह से करेंगे उससे आपकी त्वचा की ग्लो लंबे टाइम तक स्टे रहेगा। तो अब हम इसमें से थोड़ा सा फेयर एंड लवली निकाल लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं लगती है, हाफ चम्मच के करीबन लेंगे तो काफ़ी रहेगा। तो दोस्तों अगर आप फेयर एंड लवली का यूज़ नहीं भी करते हो तो आप इस तरह का एक पाउच ला के रखोगे ना, तो एक पाउच में आपका 7 से 8 बार ये वाली फेशियल हो जाएगा। ठीक है, अब हमें एक चम्मच के करीबन दूध लेना है। तो यहाँ पर फ्रिज का ठंडा दूध लीजिएगा, अदरवाइज़ कच्चा दूध लेंगे तो और बढ़िया रहेगा। दूध के साथ हम फेयर एंड लवली को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। दूध के साथ मिक्स करने के बाद यहाँ पर हम लेंगे नींबू, और नींबू का रस हमें बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना है, बस इस तरह से 8 से 10 बूंद नींबू आप इसके साथ ऐड कर दीजिए। ऐड करने के बाद अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर देना है। फेयर एंड लवली दूध और नींबू जब एक साथ में मिक्स होता है तो बहुत ही बढ़िया सा एक स्मूथ क्रीम जैसे बनके तैयार हो जाता है। और उसके बाद इसके साथ हम ऐड करेंगे हल्दी। हल्दी हम बहुत ज़्यादा नहीं लेंगे, एक चुटकी ही हल्दी लेंगे, क्योंकि ये खाने वाला हल्दी है तो ये कलर छोड़ेगा, तो इसलिए इसे एक चुटकी ही लीजिएगा। अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी है तो उसे आप हाफ चम्मच के करीबन हल्दी ले सकते हो। हल्दी कलर कम्प्लेक्शन को फेयर करता है, यानी कि आपकी रंग को गोरा बनाने में मदद करता है। ठीक है, अब इन सारी चीज़ों को देखिए अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। सारी चीज़ों को जब अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिएगा ना, तो आप देखिएगा इस तरह से बहुत ही बढ़िया सा फेशियल क्रीम बनके तैयार हो जाएगा। बिल्कुल उपटन की तरह काम करता है और दिखने में भी उपटन की तरह ही लगता है। तो अब हम उस क्रीम को साइड में रख के यहाँ पर एक बाउल में हमें लेना है दूध, और इस दूध के साथ हम मिक्स करेंगे नींबू। नींबू दूध के साथ मिक्स करने के बाद ये दूध फट जाएगा, यानी कि दूध छेना हो जाएगा, जो कि हमें इसी कंसिस्टेंसी में चाहिए। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देने वाली है, आपको नींबू दूध में बहुत ज़्यादा नहीं निचोड़ना है। नींबू का यूज़ दूध में बहुत ज़्यादा नहीं करना है, इससे क्या होगा, वो पनीर हो जाएगा, तो फिर दूध और पानी अलग हो जाएगा, जो कि हमें उस तरह का नहीं चाहिए। यानी कि हमें पनीर कंसिस्टेंसी यहाँ पर नहीं चाहिए, यहाँ पर हमें छेना कंसिस्टेंसी चाहिए, जैसे कि यहाँ पर आप वीडियो में देख सकते हैं।
प्रॉपर तरीके से ये बन के तैयार हो चुका है। छेना में होता है बहुत ही ज़्यादा विटामिन, जो कि आपकी त्वचा में जब आप इसे यूज़ करोगे तो आपकी त्वचा में निखर खिल के आएगा। साथ ही साथ आपकी स्किन से जुड़ी काफ़ी तरह की समस्या दूर होती है, जैसे कि अगर आपका स्किन बहुत ज़्यादा पतला है, बहुत ज़्यादा रेडनेस है स्किन में, तो वो पूरी तरीके से दूर होता है, आपको एक हेल्दी स्किन मिलता है। तो इसे आप रेगुलर बेसिस में यूज़ कर सकते हो। तो इसे बना के आप फ्रिज में रख सकते हैं और डेली इसका यूज़ ले सकते हैं। तो इसे यूज़ कैसे करना है, लेना है आपको एक टुकड़ा कॉटन। कॉटन को इस तरह से इसमें डिप कर लीजिए। डिप करने के बाद इसे स्किन में अच्छी तरीके से आपको लगा के स्किन को पूरी तरीके से साफ़ कर लेना है। जैसे कि हम क्लींजर यूज़ करते हैं, ठीक वैसे ही हमें यहाँ पर इसे इस तरह से अप्लाई करना है अपने चेहरे पर। इससे आपकी त्वचा बहुत ही अच्छी तरीके से क्लीन हो जाता है। त्वचा के अंदर फंसी हुई जितनी भी डर्ट होता है उसे खींच के बाहर निकल देता है, जो कि आपकी त्वचा का बहुत ही बढ़िया सा डीप क्लीनिंग हो जाता है, जो कि बहुत ही ज़रूरी है। एक हेल्दी स्किन, एक glowing स्किन पाने के लिए आपको त्वचा को बहुत ही अच्छी तरीके से पहले साफ रखना ज़रूरी होता है, ठीक है। तो इस तरह से देखिए, अब हम इसे अच्छे से इस तरह अप्लाई कर लेंगे। अप्लाई करने के बाद इसे हमें धोना भी नहीं है या फिर इसे हमें पोंछना भी नहीं है, बस इसे हम इसी तरह से सूखने के लिए छोड़ देंगे। तीन से चार मिनट लगता है इसे सूखने में। और जब ये अच्छी तरीके से चेहरे पे एब्जॉर्ब हो जाए, अच्छी तरीके से फेस पे सूख जाए, उसके ऊपर ही हम इस फेशियल क्रीम को अप्लाई करेंगे। तो इसे अप्लाई करते टाइम जैसे कि हम फेस पे क्रीम लगाते हैं, ठीक वैसे ही हम इसे लगा लेंगे। दोस्तों, इस फेशियल को आपको करना है शादी पार्टी में जाने से दो से तीन घंटा पहले। इससे क्या होगा, एक तो इंस्टेंट बहुत ही बढ़िया सा ग्लो आएगा। दूसरी चीज़ ये है, जो भी आप मेकअप करोगे इसके ऊपर, आपका वो मेकअप लंबे टाइम तक स्टे रहेगा। अभी गर्मियों के मौसम है, जैसे ही हम मेकअप करते हैं तो वो पिघलने लगता है, तो ये वाली समस्या बिल्कुल भी नहीं होने वाला है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, इस क्रीम को लगाने के बाद हल्की फुल्की सी मसाज आपको क्रिएट करना है, जिससे कि बहुत ही बढ़िया सा ग्लो आए, जो ब्लड सर्कुलेशन है वो अच्छी तरीके से क्रिएट हो। तो आपको इस तरह से जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, हल्की सी मसाज करना है, बहुत ज़्यादा नहीं और बहुत ज़्यादा दबाव भी आपको नहीं डालना है। बस इस तरह से फिंगर के मदद से हल्की सी मसाज आपको कर लेनी है। इससे क्या होगा, आपकी त्वचा में बहुत ही बढ़िया सा कसाव आएगा, जिससे कि आपका स्किन टाइट हो जाएगा। साथ ही साथ बहुत ही अच्छा सा गोल्डन ग्लो आएगा, जो कि हर लेडी को ये ग्लो चाहिए। और इस ग्लो को पाने के लिए हम महंगी महंगी गोल्डन फेशियल करवाते हैं, काफ़ी सारी मोटी रकम खर्च कर डालते हैं। अब देखिए, जब हल्की फुल्की सी मसाज हो जाए उसके बाद इसे ऐसे ही सूखने के लिए चार से पाँच मिनट के लिए छोड़िए, ठीक है।
जब चार से पाँच मिनट हो जाए तो उसके बाद आपको एक कॉटन का कपड़ा लेना है और उसे पानी से इस तरह से गीला करके अच्छे से निचोड़ लेना है और उस गीले कपड़े के मदद से पूरे ही चेहरे को अब हम पोंछ लेंगे। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख ही सकते हैं फेस में बहुत ही बढ़िया सा ग्लो आ चुका है। शादी पार्टी में जाने से पहले इस फेशियल को आप एक बार करके देखिएगा, फेस में बहुत ही अच्छा चमक आता है और आपको हेवी मेकअप करने की ज़रूरत भी नहीं होगी, उसके बावजूद भी आपकी फेस में बहुत ही बढ़िया सा चमक रहेगा। अच्छा यहाँ पर देखिए दोस्तों, जैसे कि खाने वाला हल्दी का यूज़ किया है तो फेस पे पीलापन थोड़ा सा आ चुका है, तो मैं ठंडे पानी से फेस को अच्छी तरीके से धुल करके साफ़ कर लूँगी। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, आप देख ही सकते हैं कितना बढ़िया सा शाइन ग्लो, बहुत ही बढ़िया सा निखार आ चुका है। और यहाँ पर देखिए, जैसे कि आप देख ही सकते हैं मेरा फेस में बिल्कुल भी मेकअप नहीं है, मैं काजल लिपस्टिक कुछ भी नहीं लगाई हूँ, लेकिन देखिए दोस्तों कितना बढ़िया सा शाइन आ रहा है। आपको हाइलाइटर लगाने की ज़रूरत नहीं होगी। जैसे कि आप देख ही सकते हैं नोज़ एरिया, चिक एरिया बहुत ही ज़्यादा शाइन कर रहा है। और दोस्तों ख़ास तौर में गर्मियों के लिए ये फेशियल एकदम परफेक्ट है, क्योंकि गर्मियों के टाइम जब हम शादी पार्टी में जाते हैं तो मेकअप चाहे हेवी करें या फिर लाइट करें, जितने भी मेकअप करते हैं वो कुछ ही देर में पिघल के निकल जाता है। लेकिन इसे अप्लाई करने के बाद आप जो भी मेकअप करोगे, चाहे लाइट या फिर हेवी, वो बिल्कुल भी पिघल के नहीं निकलेगा, बल्कि लंबे टाइम तक स्टे रहेगा। गर्मियों के टाइम ये वाली फेशियल आपका बहुत ही काम आएगा। शादियों के मौसम है तो ये एक बार ट्राई करना तो बनता ही है। तो चलिए आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। रेमेडी बहुत ही पावरफुल है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि औरों को भी हेल्प मिल सके। साथ ही साथ आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं मुझे कमेंट के थ्रू ज़रूर बताइएगा और एक लाइक करके मुझे मोटिवेट, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and thanks for watching.